Subscribe कीजिएगा फातिमा ब्यूटी चैनल को और साथ में मौजूद बेल आइकन पे भी क्लिक कीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे। अस्सलाम viewers, welcome to Fatima beauty channel. Viewers, आज मैं आपसे रिव्यू शेयर करूंगी डॉक्टर रोमिया के इन तमाम प्रोडक्ट्स के बारे में जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। और ये प्रोडक्ट जो मुझे रिसीव हुए थे ये तकरीबन 2.5 से 3 महीने पहले हुए थे एज अ PR package. और इनके बारे में जो मेरी राय है, जो मेरा व्यू है, वो मैं आप लोगों से आज शेयर करना चाह रही हूँ क्योंकि मुझे इनको यूज़ करते हुए 2 महीने हो चुके हैं, ठीक है। और सबसे पहले जो इनका ये प्रोडक्ट है वो है 7 बेरी मड मास्क, सेकंड जो है ये माइसेलर वाटर है एंड थर्ड जो है लैश लॉक क्रीम है।
First of all हम बात करेंगे लैश लॉफ्ट की। लैश लॉफ्ट जो है वो इंटेंसिव रिजनरेटिंग क्रीम है for lofty eye lashes and voluminous eyebrows. ये उन लोगों के लिए क्रीम बनाई गई है जिनके आईब्रोज़ जो हैं काफ़ी उस पर ग्रोथ कम होती है और आई लैशेज़ पे भी ग्रोथ कम होती है, तो उसके लिए ये क्रीम डिज़ाइन की गई है उन तमाम लोगों के लिए। सो पैकेजिंग देख लेते हैं। पैकेजिंग कुछ इस तरीके से है, बहुत लेविश पैकेजिंग है एंड अंदर से ये इस तरीके से निकलती है। और 25 ग्राम्स की ये क्रीम है। अच्छा जी, इसकी जो प्राइस है वो मुझे कंफर्म नहीं है क्योंकि मुझे पीआर पैकेज मिला था और पीछे भी मेंशन नहीं है, सो मुझे नहीं पता इसकी क्या प्राइस है। अगर आप जानना चाहते हो तो देख सकते हो जाके इंस्टाग्राम पे इनके पेज पे डॉक्टर रोमिया आप टाइप करोगे, ठीक है। तो ये क्रीम जो है ये इस तरीके से ओपन होती है। अंदर से इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो आप देख सकते हो काफ़ी थिक है, ये देख सकते हैं आप, ठीक है। ये काफ़ी थिक क्रीम है। और आपको करना क्या है, सबसे पहले तो मैं आपको उसको अप्लाई करने का तरीका बता देती हूँ। बहुत थोड़ी सी अमाउंट में लेके आपको पहले अपनी आईब्रोज़ पे लगानी है, फिर अपनी लैशेज़ पे लगानी है। लेकिन एप्लीकेशन के वक्त आप थोड़े से केयरफुल रहें क्योंकि आंखों में नहीं जानी चाहिए, ठीक है। और ये जो क्रीम है वो इनरिच है विटामिन से, मिनरल से, एंटीऑक्सीडेंट से, और इसमें वो तमाम चीज़ें शामिल की गई हैं जो आपके आईब्रोज़ को बहुत ज़्यादा घना करती है और आपकी लैशेज़ को घना करती हैं, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी क्रीम है। इसके अलावा इसमें बायोटिन एक्सट्रैक्ट्स भी हैं जो कि आपके हेयर ग्रोथ में काफ़ी मदद देते हैं, क्योंकि काफ़ी बायोटिन के सप्लीमेंट्स वगैरह भी लोग खाते हैं जिन लोगों के हेयर प्रॉब्लम होता है, हेयर बढ़ नहीं रहे होते हैं या हेयर जो है उसमें हेयर फॉल हो रहा होता है। तो ये क्रीम काफ़ी अच्छी है, मैंने इसको यूज़ किया, काफ़ी अच्छे इसके रिज़ल्ट्स हैं। लाइक 1-2 महीने तो मुझे इसको यूज़ करते हुए हो गए हैं और 2 महीने में इसने जो है, क्योंकि मेरी आईब्रोज़ जो थी उसमें एक जगह ऐसी थी गैप था, उस पर जो है ना हेयर ग्रो नहीं हो रहा था। तो जब से मैंने ये क्रीम लगाई ना तो वहाँ पे भी आईब्रोज़ जो है मेरी फिलअप हो गई हैं। तो I give thumbs up, ठीक है, टू this cream. सो अगर आप लेना चाहते हो तो आप बिल्कुल ले सकते हो। इंस्टाग्राम पे इनका पेज है, मैं नीचे लिंक भी दे दूँगी, तो आप वहाँ जाके ये ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हो, परचेज़ कर सकते हो। तो this cream is very good, okay. अब हम जो है इनके सेकंड प्रोडक्ट की बात कर लेते हैं, वो है माइसेलर वाटर। माइसेलर वाटर है ये डॉक्टर रोमिया का एंड इसमें जो है इजी, इस पर लिखा हुआ है easily remove water resistant makeup. अच्छा जी, जो वाटर रेजिस्टेंट मेकअप है, बहुत हैवी टफेस्ट मेकअप भी इससे आपका बहुत आसानी से रिमूव हो जाएगा। इसके अलावा ये आपके पोर्स को भी मिनिमाइज़ करता है और आपके स्किन को रिफ़्रेश करता है, काम करता है, हाइड्रेट करता है और आपके जो स्किन है उस पर कोई इरिटेशन की फीलिंग नहीं आती। अगर एक कोई स्किन पे आपके इरिटेशन है तो उसको भी ये बहुत अच्छे से ख़त्म कर देता है और आपकी स्किन बहुत रिफ़्रेश हो जाती है। और ये नॉन रिंस फार्मूला है, इसको लगा के आपको मुंह भी धोने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये इस तरीके से है, अंदर स्प्रे बॉटल है और ये इनका जो है माइसेलर वाटर है और बहुत ज़बरदस्त ये है। मैं आपको इसका लाइव डेमो भी दिखा देती हूँ कि ये किस तरीके से वर्क करता है। अच्छा जी, ये जो है हुदा ब्यूटी की मैट ग्लॉस है, मैट लिप ग्लॉस है और ये काफ़ी टफ लिप ग्लॉस है, ठीक है। जब आप इसको लगाते हो ना तो ये ऐसे ही रिमूव नहीं होता, जिन्होंने ये यूज़ किया है उनको पता होगा, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ अपने हाथ पे लगा के इसको, ठीक है। अब हम इसको जो है सूखने देंगे, थोड़ा सा ये सूख जाए फिर हम वापस आते हैं। व्यूअर्स, आप देख सकते हैं ये जो मैट लिप ग्लॉस मैंने लगाया था ये सूख चुका है और ये देखें हम कितना टफ है, ये किसी तरीके से हाथ से रिमूव नहीं हो रहा है, बहुत ही स्टबर्न ये मैट लिप ग्लॉस है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें इसको थोड़ा सा शेक करना है और हमें लेना है इसका जस्ट वन पंप, ठीक है। आप कंसिस्टेंसी भी देख सकते हो, ये देखो कितनी इसकी गाढ़ी कंसिस्टेंसी है, लाइक जेल। तो हमें ये एक पंप लेना है, ठीक है। और अब आप देखेंगे जस्ट वन वाइप और ये गायब हो जाए, ये देखें। तो ये बहुत ज़बरदस्त माइसेलर वाटर है and I personally like this micellar water. मैंने बहुत सारे और भी यूज़ किए हैं लेकिन ये मुझे सबसे अच्छा लगा। और इसकी सबसे अच्छी बात ये है कि ये आपके स्किन को जेंटली एकदम से रिफ़्रेश कर देता है और हाइड्रेट भी करता है। आप इसको 7 डेज़ अ वीक लगा सकते हो, इवनिंग में लगा सकते हो, मॉर्निंग में लगा सकते हो। आपके पोर्स भी मिनिमाइज़ करेगा, स्किन को काम भी करेगा, रिफ़्रेश भी करेगा। उसके अलावा एज एन मेकअप रिमूवर भी यूज़ होता है। तो ये basically triple action micellar cleansing water है। तो मुझे इसके रिज़ल्ट बहुत अच्छा लगा और मैंने इसको यूज़ किया, मुझे बहुत मज़ा आया इसको यूज़ करके। एंड इंशाल्लाह ये कि जब भी मुझे माइसेलर वाटर की नीड होगी तो मैं यहीं से ही ऑर्डर करूँगी। अगर आप भी लेना चाहते हो तो डॉक्टर रोमिया का जो इंस्टाग्राम पे पेज है वहाँ पे आप इंस्टाग्राम पे जाके टाइप कर सकते हो डॉक्टर रोमिया और वहाँ से ये आप ऑर्डर कर सकते हो। तो इजीली आपको ये आपके घर पे डिलीवर कर दिया जाएगा, ठीक है। So this is very good micellar water. And अब हम थर्ड प्रोडक्ट पे आ जाते हैं।
इनका जो थर्ड प्रोडक्ट है वो है 7 बेरीज़ मड मास्क, और ये एक मड मास्क है और इस पर लिखा हुआ है remove impurities and dead cells to give skin a beautiful fresh and smooth feel. ये बहुत अच्छा मड मास्क है। मैं जब भी नॉर्मली घर पे फेशियल करती हूँ तो जो है मैं इसको यूज़ करती हूँ और अंदर से आप देख सकते हो ये किस तरीके से, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये इस तरीके से है, बहुत ज़बरदस्त बेबी पिंक कलर जो है लाइट पिंक कलर का ये मड मास्क है और बहुत इसका अच्छा रिज़ल्ट है। और इसकी जो प्राइस है वो तकरीबन I think 500 something है कुछ या उससे ज़्यादा, मुझे बिल्कुल अभी एग्जैक्ट याद नहीं है वरना मैं आपको कंफर्म कर देती। और ये काफ़ी बड़ा टब है जिसमें ये मास्क है, तो कम से कम एक साल तो आपका, अगर आप रेगुलरली फेशियल करते हो तो 1-1.5 साल तो आपका आराम से यूज़ हो जाएगा, ठीक है। तो और इसकी खुशबू इतनी कोई अच्छी खुशबू है, इसमें से बेरीज़ एंड फ्लावर्स की रिफ़्रेशिंग स्मेल आती है and I really like the smell. और इसके अंदर जो बेसिकली 7 बेरीज़, इसमें कहा गया है कि 7 बेरीज़, जिस पे आपने देख भी रहे होंगे कि ये 7 बेरीज़ बनी हुई हैं। तो ये 7 बेरीज़ मड मास्क है। मैं आपको बताती चलूँ, इसके अंदर जो है बेसिकली कार्नी बेरी है, ब्लूबेरी है, गूजी बेरी है, एल्डर बेरी है, एशियाई बेरी है एंड रेसबेरी। तो ये 7 बेरीज़ का कॉम्बिनेशन इतना पावरफुल है कि ये आपकी स्किन को बहुत अच्छे तरीके से जो है ना वाइट करेगा, बहुत अच्छा सा उसमें ग्लो लेके आएगा, आपकी स्किन को टाइट करेगा, एक टाइट आपकी स्किन पे फीलिंग आएगी। जब मैंने इसको यूज़ किया तो मेरी स्किन बहुत ही अच्छी हो गई, रिफ़्रेश, स्मूथ और इतनी ज़्यादा बेबी सॉफ्ट हो गई थी। बिल्कुल बेबी सॉफ्ट स्किन का आपको एकदम से आपकी स्किन जो है बेबी सॉफ्ट हो जाएगी। और ये प्रोफेशनल मड मास्क है जो कि प्रोफेशनली सैलून एंड स्पा में यूज़ किया जाता है। इतना ज़बरदस्त इसका फार्मूला है। मैं आपको इसको दिखा देती हूँ हाथ पे लेके इसकी कंसिस्टेंसी। आपको करना क्या है कि इसको अप्लाई करना है अच्छे तरीके से अपने फेस पे, क्लींजिंग करके, उसके बाद स्क्रबिंग वगैरह जो भी आप फेशियल के स्टेप्स फॉलो करते हो वो करके आपको इसको इस तरीके से बहुत ही इसकी थिन लेयर अप्लाई करनी है, ठीक है। ज़्यादा थिक नहीं करनी है, थिन लेयर अप्लाई करनी है और इसको पूरे जो है आपके फेस पे इसको आपने लगा देना है, ठीक है। मैंने अभी कम अमाउंट लिया है जस्ट दिखाने के लिए। तो ये इस तरीके से लगेगा एंड आपको 20 मिनट आराम से रिलैक्स करना है। फिर रिलैक्स करने के बाद जब आप आओगे तो फिर आपको इसको वॉश कर लेना है। और वॉश इस तरीके से करना है कि क्लींजिंग करते हुए जिस तरीके से आप क्लींजिंग करते हो उस तरीके से आपको इसको वॉश करना है ताकि आपकी स्किन में पेनिट्रेट भी हो सके। उसके बाद फिर जब आप अपना फेस वॉश करोगे तो आप खुद भी आप देखोगे कि आपकी स्किन में कितना अच्छा सा एक ग्लो आ गया है, ठीक है।
बात कर लेते हैं अब इसके ग्राम्स की। ये बॉटल में जो है ये 220 ग्राम्स की ये बॉटल है एंड ये 100% ऑर्गेनिक मड मास्क है, ठीक है। तो मुझे इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा लगा, जिस तरीके से एक प्रोफेशनल मड मास्क होना चाहिए जो कि आपके स्किन को टाइट भी करे, आपके पोर्स को मिनिमाइज़ भी करे, आपके स्किन को फर्म भी करे, लिफ्ट भी करे और उसके अलावा आपके स्किन पे ग्लो और एक वाइटनिंग इफेक्ट भी लेके आए और आपके स्किन को सॉफ्ट एंड स्मूथ बना दे। तो इसमें ये सारी क्वालिटीज़ हैं, बिलीव मी, ठीक है। तो अगर आप लोग ख़रीदना चाहते हो कोई मड मास्क प्रोफेशनल समर्स के लिए, लाइक सब लोग माशाल्लाह से अब घर में ही फेशियल कर रहे हैं और कुछ लोग तो घर में ही करते हैं, तो उनके लिए बेस्ट है। आप लोग ज़रूर इसको ट्राई करो और मुझे बताओ कि आपको ये कैसा लगा, ठीक है। तो व्यूअर्स, ये था मेरा रिव्यू इन तमाम प्रोडक्ट्स के बारे में जो कि मैंने यूज़ किया और मुझे डॉक्टर रोमिया ने सेंड किए। तो thank you so much to doctor Romia, उन्होंने मुझे ये प्रोडक्ट सेंड किए। एंड आप भी इसको ख़रीदना चाहते हो तो ख़रीद सकते हो, जैसे कि मैंने आपको बताया। फिर बता देती हूँ, इंस्टाग्राम पे इनका पेज है डॉक्टर रोमिया, वहाँ पर टाइप करोगे और वहाँ से जाके ख़रीद सकते हो। सो I hope आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी और इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा इंशाल्लाह। और मैं इंशाल्लाह अब जैसे रमज़ान आ गया तो रमज़ान के टॉपिक पे भी कि हमें उसमें क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, इस टॉपिक पे भी मैं इंशाल्लाह वीडियो ज़रूर अपलोड करूँगी। So stay tune to my channel. Thank you so much. अल्लाह हाफ़िज़।